हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है Suman Kitchen में आपका। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ गाजर का हलवा, वो भी बिना कद्दूकस किए हुए और बिना मावा के। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनेगा ये और कैसे बनाएँगे इसे। तो सबसे पहले हमने लिया है दो किलो गाजर और इसे अच्छा से हमने छिलके हटा लिए हैं और उसके बाद से धो लिया है इसे अच्छा से हमने। और आप देख सकते हैं, आप गाजर कोई सा भी हो, पतला मोटा और कोई सा भी आप ले सकते हैं। तो चलिए इसे बताती हूँ क्या करना है नेक्स्ट। तो सबसे पहले हमें इस तरीके से गाजर को कट कर लेना है। आप इसमें ज़रूरी नहीं है कि इसी तरीके से कट करें, आप इस साइज़ से पतले लंबे गोल जिस साइज़ में आप कट करना चाहते हैं अपने मन चाहे आकार में कट कीजिए इसे। ज़रूरी नहीं है कि इसी तरीके से कट करना है। तो मैं इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेज में कट कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से किसी भी तरीके से कट कर लें इसे। तो आप ये देख सकते हैं हमने कट कर लिया है। आप देख सकते हैं इधर ऐसे लंबे पीसेज में भी कट किया है मैंने। तो जिस आकार में आपको कट करना है इसे कट कर लीजिए। चलिए आगे बताती हूँ क्या करना है। तो गैस ऑन करके हमने कुकर को गर्म कर लिया है, कुकर रखा है, इसे गर्म कर लिया है। अब इसमें हम तीन से चार टेबल स्पून घी डालेंगे। आप घी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं घी बिल्कुल मेल्ट हो चुका है। तो इसमें सबसे पहले हम चार से पाँच हरी इलायची कूट कर डाल देंगे। इससे क्या होगा कि इसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छे से गाजर में हलवे में आएगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स मैं ऐड कर रही हूँ, काजू और बादाम। आप कोई सा भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं और इसे हम आधे मिनट के लिए भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं अच्छा से ड्राई फ्रूट रोस्ट हो चुका है। तो अब इसमें हम कटे हुए गाजर को डाल देंगे। तो अब यहाँ पे हम ये गाजर ऐड कर देते हैं कुकर के अंदर और इसे अच्छा से हम तीन से चार मिनट तक गाजर को भूनेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। घी के अंदर अच्छा से हम गाजर को भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से चलाते हुए हमें अच्छा से भूनना है। उसके बाद से हमें कुकर का ढक्कन लगा देना है। तो चार मिनट भूनने के बाद मैं इसे अब बंद कर देती हूँ और चार से पाँच व्हिसल हम ले लेंगे। तो चलिए पाँच व्हिसल हो चुका है, अब खोल के चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं, कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल गाजर कुक हो चुका है। तो इस तरीके से मैं आपको एक बार कट करके वापस दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत अच्छा से कुक हो चुका है गाजर। तो अब इसी चम्मच के मदद से हम इस तरीके से प्रेस करते हुए इसे मैश कर लेंगे, या इस तरीके का मिक्सचर हो आपके पास तो इस तरीके से आप प्रेस करते हुए इसे अच्छा से मैश कर लीजिए गाजर को। आप देख सकते हैं हमने मैश कर लिया है।
तो ये बिल्कुल अच्छे तरीके से मैश हो चुका है। ये दो किलो गाजर है तो इसमें हम डालेंगे 500 ग्राम दूध और ये फुल फैट दूध है। आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं और इसे चलाते हुए हम पकाएँगे दूध में। हमें दूध को बिल्कुल सुखा देना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से चलाते हुए हमें कंटिन्यू पकाना है। हम चलाना बंद कर देंगे तो नीचे तले में लगने लगेगा हलवा, इसलिए हमें चलाते रहना है बीच बीच में। और इस तरीके से चम्मच से हम गाजर को मैश भी करते रहेंगे ताकि बचे हुए गाजर भी मैश हो जाए। तो आप देख सकते हैं कंटिन्यू चलाते हुए हमने इसे पाँच से सात मिनट तक पका लिया है और ये अच्छा से दूध इसमें बिल्कुल सूख चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब चलिए इसमें हम ऐड कर देते हैं चीनी। यहाँ पे 300 ग्राम हमने चीनी लिया है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा चीनी कर सकते हैं, जितना मीठा खाना चाहते हैं उस हिसाब से। तो चलिए इसे भी अच्छा से हम चीनी को मिक्स कर लेते हैं। तो फिर हमारा हलवा चीनी की वजह से लिक्विड फॉर्म में आ चुका है, तो इसे अच्छा से हमें सुखाना है। आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने चीनी और दूध को अच्छा से इसमें सुखा लिया है हलवे में। हलवा बन के बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पे आप चाहें तो और ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं, मावा ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे दो चम्मच घी ऐड कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें या अवॉइड करें। यहाँ पे आप कुछ भी, जो भी आपको मावा या कुछ भी ऐड करना है यहाँ पे कर सकते हैं। तो हलवा बन के बिल्कुल रेडी है और आप देख सकते हैं कि कितना जल्दी और कितना आसानी से बन गया है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और ज़रूर बनाएं अपने घर पे। बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही आसानी से बन जाने वाला ट्रिक बताया है मैंने। तो आप ये रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.